हेलो गाइज, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Inspire Physics Classes में। आज हम करने जा रहे हैं फिजिक्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट दस क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है वो कल मैंने क्यूज के रूप में Telegram पे भी डाले थे और वहाँ से बहुत से बंदों ने इसका आंसर भी लगाया था। तो इस वीडियो में हम देखते जाएंगे कितने बंदों ने इसका राइट आंसर चुना है और कितने बंदों ने इसका रॉन्ग आंसर चुना था, और साथ ही साथ इन क्वेश्चनों को भी सोल्व करते जाएंगे। तो शुरुआत करते हैं इन क्वेश्चनों की। आपका जो आज का पहला क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर है और इस सीरीज़ का है इक्कीस नंबर का क्वेश्चन। इसमें बताना आपको रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है। दोस्तों ये हमारा आंख होता है और इसका ये उत्तल लेंस होता है यहाँ पर। तो इसके द्वारा जो वस्तु का प्रतिबिंब बनाया जाएगा यहाँ पर रेटिना पर बनेगा। तो आपको बनाना बताना है कि ये जो प्रतिबिंब होगा ये सीधा होगा या उल्टा होगा, काल्पनिक होगा या वास्तविक होगा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। यानी जो रेटिना पर बना प्रतिबिंब है वो उल्टा और वास्तविक होगा, या सीधा और काल्पनिक होगा, या सीधा और वास्तविक होगा, या उल्टा और काल्पनिक होगा। तो याद रखना ये उत्तल लेंस है। तो उत्तल लेंस के द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है वो हमेशा लगभग क्या होता है कि यानी उल्टा होता है और यह वास्तविक होता है। यह एक ही कंडीशन में हमारा काल्पनिक होता है जब क्या होता है कि इसको फोकस दूरी के और जो लेंस के बीच में रखा जाता है उस समय में यह हमारा काल्पनिक होता है। लेकिन जो वस्तु होती है वो हमेशा क्या होती है कि हमारे फोकस दूरी से दूर ही रहती है। तो इस प्रकार से इसका जो प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा सीधा यानी उल्टा बनेगा और क्या बनेगा, यह वास्तविक बनेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। याद रखना जो रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है वो उल्टा और वास्तविक होता है। और कल मैंने Telegram पर भी ये क्वेश्चन डाला था, वहाँ पर चौंसठ परसेंट बंदों ने इसका राइट आंसर चुना है, नौ परसेंट ने यानी एक बंदे ने इसका रॉन्ग आंसर भी चुना था, एक ने इसका सी ऑप्शन चुना है और दो ने इसका चुना था डी ऑप्शन। इस प्रकार से ग्यारह बंदों में से इसका चार ने हमारा रॉन्ग आंसर चुना है और बल्कि जो सात बंदे हैं उन्होंने राइट आंसर ए ऑप्शन को चुना है। तो इसका राइट आंसर भी हमारा क्या है, ए ऑप्शन ही है। अब देखते हैं बाईस नंबर का क्वेश्चन। बाईस के क्वेश्चन में आपको बताना है कि कांच से वायु में प्रवेश करते हुए प्रकाश का किस रंग के लिए क्रांति कोण न्यूनतम होगा। आपको क्या बताना है कि कोई एक प्रकाश है वो कांच से वायु में जा रहा है यानी ग्लास से एयर में जा रहा है, तो आपको बताना है कि जो प्रकाश है वो किस रंग का रखा जाए जिसके लिए जो क्रांति कोण है आईसी का मान है वो न्यूनतम हो। लाल रंग के लिए, हरे रंग के लिए, पीले रंग के लिए या बैंगनी रंग के लिए। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए क्रांति कोण क्या होता है। तो प्रकाश का अपवर्तन आपने पढ़ा होगा, वो क्या होता है कि प्रकाश जब आप एक, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रहा है और आप इसको थीटा कोण से आपतित कराते हैं तो यह क्या है कि इस माध्यम से दूर हट जाता है। यदि ये माध्यम आपका विरल माध्यम है यानी इसका अपवर्तनांक इस माध्यम की तुलना में है, तुलना में कम है, तो क्या करेगा, अभिलंब अभिलंब से दूर हटेगा। यदि इसका अपवर्तनांक ज़्यादा है इस माध्यम की तुलना में तो यह अभिलंब की ओर झुकेगा। तो यहाँ पर अपन क्या करें, ये एयर ले रहे हैं और ये ग्लास है तो यानी कि ये विरल माध्यम है तो ये अभिलंब से दूर ही हटेगा। तो अब क्या करेंगे, जैसे जैसे आपतन कोण का मान यदि आप बढ़ाते जाएंगे वैसे जैसे आपका जो अपवर्तन कोण है इसका मान बढ़ता जाएगा। तो एक कंडीशन ऐसी आएगी जब ये जो आपका अपवर्तन कोण है वो क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, यहाँ पे 90 डिग्री इसके पैरेलल। तो उस कंडीशन में जो आपका आपतन कोण है आईसी, ये आपका क्या कहलाता है, क्रांति कोण कहलाता है। और ये जो क्रांति कोण है वो याद रखना है, जो प्रकाश का ये जो प्रकाश है उसकी जो अपवर्तनांक होता है उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी जो आईसी होता है ये किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, म्यू के व्युत्क्रमानुपाती, या कह सकते हैं ये समानुपाती होता है हमारे किसके, इसके लैम्डा के, क्योंकि जो लैम्डा होता है तरंग दैर्ध्य होती है वो अपवर्तनांक की व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इस प्रकार से हम जानते हैं जो प्रकाश के कलर कोड होता है वो आपका होता है VIBGYOR, V I B G Y O R. और ये जो आपका कलर कोड होता है, ये जो क्रम होता है, ये आपका तरंग दैर्ध्य का बढ़ता क्रम है। इधर से इधर चलोगे तो ये आपका अपवर्तनांक का बढ़ता क्रम है। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि जिसका अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होगा उसका जो क्रांति कोण है वो सबसे कम होगा। तो अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा किसका है, इधर वी यानी वॉयलेट, वी का है वॉयलेट यानी बैंगनी। तो इस प्रकार से बैंगनी का जो आपका अपवर्तनांक है वो सबसे ज़्यादा है, तो इसके लिए जो क्रांति कोण का मान है वो मिनिमम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। Telegram पर बात कर लेते हैं तो Telegram पर इसका जो राइट आंसर है वो छियासी परसेंट ने बिल्कुल सही दिया है, यानी सात बंदों ने इसका आंसर लगाया है, जिसमें छः ने बिल्कुल सही दिया हुआ है और एक ने यानी कि अच्छा चुना है लाल। दोस्तों ये याद रखना इसका लाल नहीं होगा। लाल कब होगा, जब यह मैक्सिमम पूछा जाए। क्रांति कोण का मान मैक्सिमम कब होगा, तो मैक्सिमम के लिए जिसका अपवर्तनांक सबसे कम होगा उसके लिए क्रांति कोण सबसे ज़्यादा होगा। तो अपवर्तनांक सबसे कम किसका है, रेड रंग के लिए। तो रेड का जो अपवर्तनांक सबसे कम होगा तो इसका जो आईसी कोण का मान है वो मैक्सिमम होगा। लेकिन यहाँ पे आपको न्यूनतम पूछा गया है तो न्यूनतम किसको होगा, बैंगनी रंग का। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपका बाईस नंबर के क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में I is equal to hundred sine two hundred pi T द्वारा प्रदर्शित यानी यानी द्वारा दर्शाई जाती है, तो इस परिपथ में धारा शून्य से बढ़कर उसके शिखर मान तक पहुंचने में लगा समय। इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है कि आपकी कोई एक धारा का यानी प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण आपको दिया हुआ है, hundred sine two hundred pi T दिया हुआ है, और आपको बताना है कि ये जो धारा है कि यह शून्य से बढ़कर इसके शिखर मान मैक्सिमम तक कितने समय में पहुंचेगी। दोस्तों ये हमारा इस प्रकार से एक पूरा यानी इसका क्रम होता है। ये क्या होता है कि धारा का मान पहले शून्य होता है, फिर मैक्सिमम होता है, फिर शून्य होता है, फिर माइनस के अंदर इसका नेगेटिव मैक्सिमम होता है, फिर दोबारा शून्य होता है। तो इस पूरे चक्कर एक चक्कर के अंदर इसका जो समय लगता है वो यदि इसका टी है तो ये आपका होता है आवर्तकाल। और इसको एक बार शून्य से लेकर के मैक्सिमम मान तक जाने के लिए इसको जो समय लगता है यहाँ तक का वो कितना हो जाएगा, टी बाई फोर हो जाएगा, क्योंकि टी बाई फोर ये हो जाएगा, टी बाई फोर ये, टी बाई फोर। तो इस प्रकार से यदि इसका पूरा आवर्तकाल टी है तो शून्य से मैक्सिमम जाने के लिए लिया गया समय कितना हो जाएगा, टी बाई फोर हो जाएगा। और इक्वेशन में हम सभी जानते हैं जो साइन वाले जो पार्ट होता है यानी नॉर्मल इक्वेशन होता है वो हंड्रेड ये होता है I naught sine omega T होता है। तो यहाँ से आपका जो ओमेगा टी है वो कितना हो जाएगा आपका 200 पाई टी। और हम सभी जानते हैं यानी से टी से टी कैंसिल हो जाएगा, तो इस प्रकार से जो ओमेगा हो जाएगा वो आपके कितना हो जाएगा हंड्रेड टू हंड्रेड पाई हो जाएगा। और जो ओमेगा होता है वो हमारा टू पाई अपॉन में टी होता है, टू पाई अपॉन में टी होता है, और ये हो जाएगा टू थाउजेंड पाई के, तो पाई से पाई आपका कैंसिल हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो टी इज इक्वल टू आपको प्राप्त हो जाएगा वन अपॉन में हंड्रेड प्राप्त होगा, क्योंकि टी इधर जाएगा टू टू हंड्रेड इधर आएगा, तो इसको अपन डिवाइड करेंगे तो आपका वो हो जाएगा वन अपॉन में हंड्रेड। और यहाँ पर हमें पता है कि जो समय लग रहा है शून्य से शिखर मान के लिए वो लग रहा है टी बाई फोर का लग रहा है, तो टी बाई फोर करेंगे यानी वन अपॉन वन थाउजेंड को अपन किससे डिवाइड करेंगे फोर से, तो यहाँ पर नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन में फोर थाउजेंड। तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। और देखते हैं Telegram पर कितनों ने इसका राइट आंसर चुना है। दोस्तों यहाँ पर अपन देखते हैं इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी वाला, जो कि केवल उनतीस परसेंट ने चुना है और तियालीस परसेंट ने मैक्सिमम ने दिया है इसका बी वाला ऑप्शन, जो कि आपका गलत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वन अपॉन में फोर हंड्रेड सेकेंड, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं आपका चॉइस नंबर का क्वेश्चन। चॉइस नंबर के क्वेश्चन में आपको क्या बताना है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण में कुंडली में प्रेरित आवेश निर्भर नहीं करता है। ये आपका कोई विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ये दोस्तों विद्युत चुंबकीय प्रेरण होता क्या है कि कोई आपकी कोई कुंडली है उससे संबंधित तो आपका जो चुंबकीय फ्लक्स फाई होता है यदि वह परिवर्तित हो रहा है तो इसके अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस होता है, यानी इसके अंदर धारा प्रवाहित होती है, धारा प्रवाहित हो रही है तो इसका मतलब इसके अंदर आवेश भी प्रवाहित होगा। तो आपको बताना है कि जो आवेश है वो इसमें फ्लक्स में परिवर्तन के ऊपर निर्भर करेगा, फ्लक्स में परिवर्तन हो उस पर निर्भर करेगा, या कितने समय में परिवर्तित, कितना परिवर्तित यानी समय पर भी निर्भर करेगा, या जो इस प्रतिरोध का जो रेजिस्टेंस है यानी इसका जो परिपथ का जो प्रतिरोध है उस पर निर्भर करेगा, या इन तीनों पर भी निर्भर नहीं करेगा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी जो प्रेरित आवेश है वो समय पर निर्भर नहीं करता है, क्योंकि ये जो फॉर्मूला होता है डी क्यू आवेश का जो फॉर्मूला होता है डी क्यू, ये आपको होता है डी फाई अपॉन में आर होता है। ये निकलता क्या है कि आपने फेराडे लॉज पढ़ा होगा। फेराडे लॉज क्या कहता है कि जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वो किसके बराबर होता है, फ्लक्स में परिवर्तन की दर के बराबर होता है, डी फाई अपॉन में डी टी होता है। और हम सभी जानते हैं ईएमएफ किसका रूप होता है, ये हमारा जो वोल्ट होता है विभव उसी का रूप होता है, ये होता है हमारा I R होता है। और हम सभी जानते हैं आई होता है वो क्या होता है, डी क्यू अपॉन में डी टी होता है, यानी आवेश में प्रवाह की दर होती है, और ये हो जाएगा मल्टीप्लाई में आर. तो यहाँ से आपका ईएमएफ है वो किसके बराबर हो जाता है, डी क्यू अपॉन में डी टी इंटू आर. और यहाँ से आप ईएमएफ को किसके बराबर रख देंगे, डी फाई अपॉन में डी टी के। तो, तो ये जो डी क्यू अपॉन में डी टी है ये किसके बराबर हो जाएगा आपका इंटू आर, ये किसके बराबर हो जाएगा डी फाई अपॉन में डी टी, यानी ये आपका ई एम एफ है डी क्यू अपॉन में डी टी इंटू आर, और ये यहाँ पर ई एम एफ है डी फाई अपॉन में डी टी, तो इन दोनों को बराबर कर देंगे, ये डी टी से डी टी यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, और जो डी क्यू है वो आपका क्या निकल कर आ जाएगा डी फाई अपॉन में आर बचेगा, यानी कि आर इधर जाएगा। तो इस प्रकार जो आवेश है वो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन पर निर्भर करता है और प्रतिरोध पर निर्भर करता है, इन दोनों पर निर्भर करेगा, बल्कि जो समय है उस पर निर्भर नहीं करता, डी टी पर निर्भर नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और जो Telegram पर जो क्यूज डाली थी उसमें भी यानी तिरसठ परसेंट बंदों ने इसका राइट आंसर चुना है, जो कि बिल्कुल सही है बी वाला। अब देखते हैं आपका पच्चीस नंबर का क्वेश्चन। पच्चीस नंबर के क्वेश्चन में बताना है कि अक्षीय बिंदु पर एक लघु चुंबक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है। आपको याद रखना दोस्तों, आपका कोई एक लघु चुंबक है, ये आपका एन है, ये एस है, तो इसके अक्ष पर इससे डी दूरी पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है बी, वो क्या होगी यदि इसका चुंबकीय आघूर्ण एम है, तो ये जो चुंबकीय क्षेत्र होता है बी, ये याद रखना आपका म्यू नोट अपॉन में four pi two M upon में डी क्यूब होता है, या इसको लिख सकते हैं म्यू नोट अपॉन में टू पाई और ये हो जाएगा एम अपॉन में डी क्यूब। और ये जो निरक्ष वाला पॉइंट होता है, यहाँ पर यदि इसकी भी दूरी दी डी दी हुई है, तो यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो याद रखना म्यू नोट अपॉन में फोर पाई एम अपॉन में डी क्यूब होता है, यानी यह इसका आधा होता है, यहाँ पर तो टू होता है और यहाँ पे यानी यह टू नहीं होता, इसका आधा होता है चुंबकीय क्षेत्र। यहाँ पर हमें पूछा गया कि अक्षीय बिंदु पर, तो अक्षीय बिंदु पर क्या हो जाएगा, यह आपका हो जाएगा म्यू नोट अपॉन में four pi two M upon में D cube, mu naught upon में फोर टू एम कहीं नहीं दिया हुआ तो यहाँ पर एम दिया हुआ है, तो इसके नीचे आपका टू पाई बचेगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, म्यू नोट अपॉन में टू पाई एम अपॉन में डी क्यूब। तो इस प्रकार से पच्चीस का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और Telegram की यदि अपन बात करते हैं तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, जो कि तिरालीस परसेंट बंदों ने सही चुना है, मैक्सिमम ने चुना है, तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर भी यही है आपका। अब देखते हैं छब्बीस का क्वेश्चन। छब्बीस के क्वेश्चन में क्या बताना है आपको कि लंबे धारावाही तार के कारण किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र, इसमें क्या बताना है कि आपके पास ये कोई एक लंबा धारावाहिक चालक इसमें धारा बह रही है, तो इससे लंबवत यानी आर दूरी पर कोई बिंदु है पी, इस पर जो चुंबकीय क्षेत्र है वो आपका बी है, तो ये बताना कि जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इस आर पर कैसे निर्भर करेगा। इस ये जो चुंबकीय क्षेत्र है आर के समानुपाती है, या चुंबकीय क्षेत्र है वो आर की व्युत्क्रमानुपाती है, या जो चुंबकीय क्षेत्र है वो आर स्क्वायर की व्युत्क्रमानुपाती है, या इस पर यह निर्भर ही नहीं करेगा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना कोई एक धारावाहिक चालक है, उसे आर दूरी पर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है बी, उसका फॉर्मूला होता है म्यू नॉट आई, यानी इसमें कितनी धारा बह रही है, अपॉन में होता है टू पाई आर होता है। तो इस प्रकार से अपन देखते हैं जो बी है वो समानुपाती है आई के, जो कि हमें क्वेश्चन में कोई लेना देना नहीं है, और बी है व्युत्क्रमानुपाती है आर के, यानी नीचे आर है तो आर की व्युत्क्रमानुपाती होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी तार दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और यदि अपन Telegram पर यदि पे बात करते हैं तो इसका जो गलत आंसर है सी वाला वो दिया है सड़सठ बंदों ने, और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी वाला, वो केवल सत्रह बंदों ने दिया है। तो इस प्रकार से इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी वाला। दोस्तों याद रखना यह आर की स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती नहीं होता है, ये जो होता है ये होता है आर के समान व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं आपका सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन। सत्ताईस नंबर के क्वेश्चन में क्या बताना है कि 200 वोल्ट एवं 100 वोल्ट शक्ति के दो बल्बों के प्रतिरोध क्रमशः आर वन एवं are to हैं। दोनों बल्ब समान वोल्टता पर कार्य करने के लिए बनाए गए हैं तब, यानी आपको क्या दिया हुआ है, आपके इस प्रकार से कोई दो बल्ब हैं, इनकी जो शक्ति है वो आपको दी हुई है 200 वोल्ट और 100 वोल्ट, और इनका जो प्रतिरोध है वो आर वन व are to है। इनको यदि समान विभव यानी समान वोल्टता पर चला गया, यानी कि वोल्टता का मान आपको यहाँ पर क्या रखा है, इनका समान रखना है, तब आपको बताना है कि यदि वो समान वोल्टता पर जलाएंगे तभी इनका आर वन और are to में किसका मान ज़्यादा होगा और कितना ज़्यादा होगा। तो याद रखना जो शक्ति का जो फॉर्मूला होता है वो आपका होता है एक तो आई स्क्वायर अपॉन में आर होता है, एक होता है वी स्क्वायर अपॉन में आर, यानी आई स्क्वायर इंटू are और वी स्क्वायर अपॉन में आर होता है। तो यहाँ पर इसको क्या दिया है कि वोल्ट समान वोल्टता पर चलाएगा, यानी कि वी का मान आपका क्या है, कांस्टेंट है दोनों के लिए, तो वी का मान यदि समान है तो पी किसके विरुद्ध का समानुपाती हो जाएगा, आर के। तो यहाँ से अपन देखेंगे कि जिसकी शक्ति का मान ज़्यादा होगा उसका प्रतिरोध का मान कम होगा, और जिसकी शक्ति का मान कम होगा उसका प्रतिरोध का मान ज़्यादा होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर निकालते हैं इसको कि आपका जो आर वन अपॉन में are to है वो किसके बराबर हो जाएगा, पी टू अपॉन में पी वन के बराबर हो जाएगा। और पी टू का आपका कितना है, पी टू आप हंड्रेड है, नहीं टू हंड्रेड है, और पी वन क्या है, हंड्रेड है। तो इस प्रकार से जो आपका आर वन हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, टू are to के बराबर हो जाएगा, टू are to, यानी जो आर वन का मान है वो are to का दो गुना है। सॉरी दोस्तों ये है आर वन इधर आएगा और are to यहाँ पर दोस्तों जो पी टू का मान है ये पी है पी टू, पी टू का मान आपको ओनली वन हंड्रेड दिया हुआ है और पी वन का मान दिया हुआ वो दिया हुआ टू थाउजेंड। फिर इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका होगा वन बाई टू और ये जो are to है, are to ये कितना हो जाएगा, टू are one होगा, यानी जो are to का मान है वो कितना है, आर वन का दो गुना है, या इसको अपन कहेंगे कि जो are to का मान होगा वो आर वन से दो गुना होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। यानी यहाँ पर यदि पी वन का मान दो गुना है तो यहाँ पर यानी इसका प्रतिरोध है तो यहाँ पर are to का मान क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। तो are to का मान आर वन से दो गुना होगा, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और Telegram पर बात करते हैं तो बिल्कुल सही है, तो यानी सबसे मैक्सिमम बंदों ने इसका right answer option number B ही चुना है, जो कि यानी बिल्कुल सही है। अब देखते हैं अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन। अट्ठाईस नंबर के क्वेश्चन में क्या बताना है कि एक सेल जिसका आंतरिक प्रतिरोध आर है और एक बाह्य प्रतिरोध आर के साथ जुड़ा हुआ है, इस प्रतिरोध में धारा का मान अधिकतम होगा। यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है कि एक यानी सेल है जिसका जो आंतरिक प्रतिरोध है वो आपको क्या दिया हुआ है, आर दिया हुआ है, ये आपका सेल है। इसको यदि कोई बाह्य प्रतिरोध आर से जोड़ा जाता है, बाह्य प्रतिरोध आर से जोड़ा जाता है, तो अब आपको बताना है कि इसके अंदर मैक्सिमम धारा रखने के लिए और आर और आर को किस प्रकार से मैनेज करेंगे, इन दोनों को बराबर रखेंगे या आर वन को ज़्यादा रखेंगे या जो आर है इसको ज़्यादा रखेंगे या जो आर है वो आप आर बाई टू रखेंगे। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इस परिपथ में यदि कोई एक सेल से कोई बाह्य प्रतिरोध जुड़ा हुआ है तो यदि सेल का आंतरिक प्रतिरोध और इस परिपथ का जो प्रतिरोध है वो एक दूसरे के बराबर होते हैं तो उस कंडीशन के अंदर धारा का मान मैक्सिमम होता है, क्योंकि हम सभी जानते हैं आई का मान होता है वो ई अपॉन में आर प्लस आर होता है। ये आपका आंतरिक प्रतिरोध होगा या बाह्य प्रतिरोध। तो इस प्रकार से आप याद रखना यहाँ पर धारा का मान मैक्सिमम होगा उस कंडीशन में, यानी पावर का मान भी मैक्सिमम होगा। तो आप यानी कि जो पावर का मान मैक्सिमम निकालेंगे कब होगा, इसका फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर अपॉन में आर होता है, इसका मान रखेंगे, फिर डी पी अपॉन में डी टी निकाल, डी पी अपॉन में डी आर निकाल लेंगे, फिर देखेंगे कि इसका मान मैक्सिमम कब होगा, तो मैक्सिमम मान के लिए आप जीरो रखेंगे, इसको सोल्व करेंगे तो आपका निकल कर आएगा आर बराबर ये। ये दोस्तों आपका बहुत बड़ा होगा, तो आप थ्योरेटिकल रूप से याद रखें या आप वैसे भी समझा सकते हैं, वो मैं आपको वैसे थ्योरी में यदि आप समझ सकते हैं तो बता देता हूँ मैं आपको। शुरू में दोस्तों क्या होगा कि यदि इसका आंतरिक यानी कि विद्युत वाहक बल ई है और ये प्रतिरोध आर है, इसको अपन कोई भी लोड नहीं देते हैं, यानी कि आर का मान यदि जीरो रखते हैं तो इसके अंदर धारा बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी क्योंकि इस पर कोई लोड नहीं है। जैसे ही इस सेल को लोड देंगे तब इसके अंदर धारा बढ़ने लगेगी और जैसे जैसे लोड बढ़ेगा यह इसका यानी कि वोल्टेज की खपत करेगा, वोल्टेज की खपत करेगा तो इसके मान धारा का मान भी बढ़ता जाएगा। और जब आर का मान आर के बराबर हो जाएगा उस कंडीशन के अंदर इसके अंदर धारा का मान भी मैक्सिमम हो जाएगा। फिर जैसे ही लोड का मान इसके आंतरिक प्रतिरोध से बढ़ने लगेगा, बढ़ता जाएगा, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि इसके अंदर धारा का मान दोबारा डिक्रीज होने लग जाएगा। तो इस प्रकार से धारा का जो अधिकतम मान होगा वो किसके लिए होगा, आर इक्वल टू आर के लिए होगा। और Telegram पर अपन देखते हैं कि बिल्कुल सही है, नहीं मैक्सिमम बंदों ने इसका ए ऑप्शन ही चुना है, तियालीस परसेंट बंदों ने, तो इसका राइट आंसर भी आपका ए ऑप्शन ही रहेगा। अब देखते हैं twenty nine question. Twenty nine question में आपको क्या बताना है कि यदि एक समबाहु त्रिभुज के शीर्ष पर टू क्यू माइनस क्यू और माइनस क्यू आवेश क्रम से स्थित हैं तो त्रिभुज के केंद्र पर इसमें आपको क्या बताना कि आपका एक त्रिभुज है, इसके जो शीर्ष हैं उसमें माइनस क्यू, माइनस क्यू और टी क्यू इस प्रकार से आवेश रखे हुए हैं। तो इसका जो केंद्र है वहाँ पर आपको बताना है कि जो आपका विद्युत क्षेत्र है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो शून्य होगा या विभव शून्य नहीं होगा, यानी कि ई तो शून्य होगा या विभव शून्य नहीं होगा, या विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं है विभव शून्य है, या दोनों ही शून्य है, या विद्युत क्षेत्र तथा विभव शून्य नहीं है, यानी दोनों ही शून्य नहीं है। आपको बताना है दोनों ही शून्य है, दोनों ही शून्य नहीं है, विद्युत क्षेत्र शून्य है या विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं है। आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों याद रखना जो विभव होता है वो आपकी अदिश राशि होती है, उसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। तो इस आवेश के कारण यहाँ पर जो विभव होता है V is equal to क्या होता है आपका वन अपॉन में four pi epsilon naught Q upon में आर होता है, या इसको अपन लिख सकते हैं के क्यू अपॉन में आर होता है। तो यहाँ पर इसके कारण जो यानी कि आवेश कितना है टू क्यू है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा माइनस का टू के क्यू अपॉन में आर हो जाएगा, नहीं प्लस का होगा सॉरी दोस्तों, इसके कारण हो जाएगा माइनस का के क्यू अपॉन में आर हो जाएगा और इसके कारण हो जाएगा माइनस का के क्यू अपॉन में आर. तो इस प्रकार से इन दोनों चारों को, इन तीनों को ऐड करोगे तो प्लस का दो है और माइनस का एक, माइनस का एक, ये कितना हो जाएगा जीरो। तो इस प्रकार से विभव तो आपका क्या हो जाएगा जीरो। अब विद्युत क्षेत्र की बात करते हैं तो दोस्तों विद्युत क्षेत्र की इसके माइनस के कारण इसकी डायरेक्शन होगी वो आपकी क्या हो जाएगी इस प्रकार से इसकी ओर हो जाएगी, इसकी डायरेक्शन इसकी ओर हो जाएगी और टी क्यू के कारण देखते हैं इसके कारण इससे दूर होगी तो इसकी डायरेक्शन इधर हो जाएगी। तो इन तीनों विद्युत क्षेत्र की जो डायरेक्शन है वो इधर होने के कारण इन तीनों का जो परिणामी निकालेंगे वो शून्य नहीं होगा और वो इस डायरेक्शन में होगा। तो विद्युत क्षेत्र इनका सदिश होने के कारण क्या है कि पहले तो यानी कि विपरीत दिशा में नहीं है, तीनों एक ही डायरेक्शन में है तो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो इनका परिणाम मैग्नीट्यूड कुछ निकलेगा तो आपका विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं होगा, परंतु विभव का मान आपका शून्य होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। देखते हैं यहाँ पर तो Telegram पर भी इसका जो मैक्सिमम बंदों ने इसका राइट आंसर बी ही चुना है, जो कि आपका बिल्कुल सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं आज का अंतिम क्वेश्चन। अंतिम क्वेश्चन में आपको क्या बताना है, प्रत्येक आवेशी संधारित्र में ऊर्जा रहती है, धनावेश पर, धनावेश एवं ऋणावेश दोनों पर, पट्टिका के मध्य क्षेत्र पर या संधारित्र प्लेटों के सिरों पर। तो, तो इसमें बताना कि हमारा कोई समांतर प्लेट संधारित्र या कोई भी संधारित्र है, या इसका नेगेटिव प्लेट है और ये इसकी पॉजिटिव है। तो आपको क्या बताना है कि इसके अंदर जो एनर्जी होती है संधारित्र की जो संचित एनर्जी कितनी होती है, one by two C V square होती है। तो ये बताना है कहाँ पर इसमें संचित होती है, यह धनावेश की प्लेट यानी धनावेश वाली प्लेट है उस पर होती है, या ऋणावेश एवं दोनों धन यानी प्लेटों पर होती है धनावेश वाली पर, या फिर इस पट्टिका का जो मध्य क्षेत्र है इसमें रहती है, या पट्टिका का जो प्लेट है इस प्लेट के यानी किनारों पर रहती है इनके सिरों पर रहती है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों याद रखना जो यानी कि संधारित्र की जो एनर्जी होती है वो इसके अंदर संपूर्ण के अंदर होती है, क्योंकि इसके अंदर पूरे के अंदर हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड होता है और इलेक्ट्रिक फील्ड होने के कारण इसका जो मध्य का जो एरिया है इसके अंदर यानी कि जो एनर्जी है is equal to one by two C V square, ये हमारी क्या क्या रहती है, संचित रहती है, स्टोर रहती है, अपन ये बोल सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, द नावे नहीं सॉरी दोस्तों बी वाला नहीं होगा, इसका होगा सी वाला, पट्टिकाओं के मध्य क्षेत्र में। तो इस प्रकार से Telegram पर देखते हैं, Telegram पर इसका साठ परसेंट ने यानी सबसे ज़्यादा आंसर सी लगाया है जो कि आपका सही है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब मिलते हैं आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चनों के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी को जय हिंद जय भारत।